Good afternoon class. अब देखिए, अब हम पढ़ने वाले हैं Virus के बारे में। तो सबसे पहले Virus क्या होता है? Computer viruses are man made. Computer virus जो है मैन मेड होता है। कोई एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन के कंप्यूटर को हार्म पहुंचाने के लिए, नुकसान पहुंचाने के लिए या उसके कंप्यूटर को डैमेज करने के लिए Virus बनाता है। इसलिए क्या है, ये मैन मेड है। ठीक। They are programs written by the programmers and suppose to run the other system of the user without their knowledge. ये क्या होते हैं? कंप्यूटर प्रोग्राम्स होते हैं जो प्रोग्रामर लोग राइट करते हैं। और क्यों यूज़ करते हैं? ताकि वो क्या करे, अपने सिस्टम से बैठ के किसी दूसरे के सिस्टम को एक्सेस करे और बि-, बिना बताए, है ना। ये मिसयूज़ करने के सेंस में बनाते हैं, विदाउट their knowledge, उनको बिना बताए, उनको बिना एक्नॉलेज किए, है ना। तो that type of programs are word virus. फिर से याद रखेंगे, Virus क्या है? मैन मेड प्रोग्राम है। They can replicate, spread to the other computer. वो खुद से क्या होते हैं, रिप्लिकेट होते हैं, बढ़ते हैं, दूसरे कंप्यूटर में स्प्रेड किया जा सकता है। A virus also attack the other programs, files, inserting copies of itself in the computer programs, data files, boot sector of the hard disk. ये हमारे सिस्टम में, कंप्यूटर में बहुत सारे, देखो कैसे लिखा है, मकड़ी जैसे हमारे Virus में एंटर कर रहा है। ऐसे आपको साइन भी आता होगा बेटा, है ना। कंप्यूटर आपके पास होगा, लैपटॉप होगा, उसमें आता है, है ना। तो क्या होगा, जैसे आपका Virus ख़त्म हो जाता है या एंटीवायरस जो सॉफ्टवेयर इंस-, अनइंस्टॉल हो जाता है या एक्सपायर हो जाता है, तो क्या होता है, वायरसेस आपके सिस्टम में आने लगते हैं। तो क्या करेगा वो आपके, कभी-कभी तो कई लोग का सिस्टम चालू ही नहीं होता है, है ना, वही Virus के कारण होता है, है ना। कभी क्या होता है, अ, बार-बार, अ, मतलब क्या बोलना चाहिए, बंद चालू होने लगता है, ये भी Virus के कारण होता है। कभी क्या होता है, बूटिंग में ज़्यादा टाइम लेता है। बूटिंग का मतलब होता है कंप्यूटर को चालू होना, है ना। बूट सेक्टर मतलब कंप्यूटर को चालू होने के लिए एक प्रोग्राम रहता है जो R O M read only memory में सो सेव रहता है। तो ये जो प्रोग्राम है इसको कंप्यूटर जो है, सॉरी Virus जो है क्या करता है, डैमेज करते हैं। तो जिसके कारण से क्या होगा, हमारा जो कंप्यूटर है चालू होने में बहुत टाइम लेता है, है ना। अगर आपके हार्ड ड्राइव में या कहीं पे डाटा सेव है उसको डैमेज करने का काम करते हैं। तो ऐसे सब काम Virus करता है, है ना। ये बड़ा ही बेकार कीड़ा है, ठीक है, Virus। They are the various types of computer virus. They are classified in the following categories, uh, in the terms of the way they attack, origin and the types of files affected. तो इसको हम लोग, अ, क्लासीफाई कर सकते हैं कि किस टाइप से अटैक करता है, इसका ओरिजिनेशन क्या है और टाइप्स ऑफ फाइल, है ना, वो कैसे अटैक करता है, इसके हिसाब से क्या करेगा वो Virus को हम लोग इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। आ रहा है समझ में? जैसे सबसे पहला Virus है आपका रेसिडेंट Virus। रेसिडेंट Virus मतलब जो क्या बोलना चाहिए, पर घर में रहते कैसे हैं ना, रहने के सेंस के लिए है रेसिडेंट। तो ये परमानेंट Virus हैं जो आपके रैम में रहते हैं, है ना। कहाँ रहते हैं? रैम में। These virus are able to interrupt the operation that system execute and the corrupt programs files on the system are closed, opened, renamed, copied. Junkie, stink bug are the example of this virus. ये नाम है बेटा, है ना। तो ये सभी क्या करते हैं, कंप्यूटर प्रोग्राम को करप्ट कर देते हैं, है ना। और क्या करेंगे, सिस्टम को भी क्लोज कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं, बहुत सारे ऐसे ऑपरेशन क्या करते हैं, खुद से परफॉर्म कर सकते हैं। फाइल इन्फेक्टर क्या करेगा, this type of virus is affect the executable file, है ना। जो ई एक्स ई टाइप का फॉर्मेट में जो फाइल रहता है उसको अफेक्ट डालता है। When you run this program the virus get activated. जैसे ही आप इस फाइल को रन करते हैं, क्लिक करते हैं या डबल क्लिक करते हैं तो ये Virus एक्टिव हो जाता है। और फिर क्या होता है, आपके जो सिस्टम है उसको डैमेज कर देता है, आपके फाइल को आ, क्या बोलना चाहिए, इरेज कर देते हैं, ना ना। आप कभी कभी फोल्डर बनाते रहोगे ना, जैसे मान लो कोई फोल्डर बनाए तो कभी कभी ऐसे होता है कि वो फोल्डर ओपन ही नहीं होता, कितने बार आप डबल क्लिक करते रहो। ये कभी ऐसे होता है कि आप एक फोल्डर को क्लिक किए तो बाय डिफ़ॉल्ट फिर पाँच छः तो फोल्डर उसी नाम का बन जाता है। तो ये सभी चीज़ें हैं Virus का नाम, तो इसको फाइल इन्फेक्टर बोलते हैं। इसमें आता है जेरूसलेम और कैस्केड, ये Virus का नाम है, है ना। बूट Virus वही बताई थी, बूट Virus जो कंप्यूटर को चालू होने के लिए मतलब रिस्पॉन्सिबल होता है बूट। और बूट Virus क्या करेगा, कंप्यूटर के चालू होने वाले काम को अफेक्ट डालता है। This virus infect the boot sector of the hard disk और floppy drives and the computer is unable to boot if infected by the virus. Computer आपका चालू नहीं होगा अगर बूट सेक्टर Virus इनेबल हो गया तो, या चालू होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, है ना। जैसे इसमें है फॉर्म, डिस्क किलर या स्टोन Virus, ये इनका नाम है, है ना, बड़ा स्पेशल नाम है, पर this are are very harmful for our system और फॉर ऑल प्रोग्राम्स, ठीक है। तो ये आप दो टॉपिक को आप अच्छे से पढ़ेंगे, कंप्यूटर Virus और उसके टाइप्स जो हैं, रेसिडेंट, फाइल इन्फेक्टर और बूट Virus के बारे में। Okay class, okay bye.